हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel SCS EDUCATION के लाइव क्लास में। तो दोस्तों, हम लोग पिछली क्लास में केमिस्ट्री की पढ़ाई किए थे और हम लोग पिछली क्लास में देखे थे धातु, अधातु और उपधातु हमारा क्या होता है और इसके धातु और अधातु दोनों के बीच के भौतिक गुण और रासायनिक गुण के आधार पर अंतर। तो आज के क्लास में हम लोग उससे आगे देखेंगे और हम आज के क्लास में हम लोग जो, जो देखेंगे वो आपको हम लोग आगे बताएंगे। तो हम लोग जो है देख रहे थे चैप्टर थर्ड, धातु, अधातु और उपधातु। तो इसके हम लोग फुल थ्योरी मतलब पूरे थ्योरी के बारे में पार्ट वाइज एक्सप्लेन कर रहे हैं। पार्ट वाइज पार्ट वाइज इसके ऊपर हम लोग वीडियो लेके आ रहे हैं और इसके इस चैप्टर के एक एक क्वेश्चन के ऊपर मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं और आपको एक एक क्वेश्चन की जानकारी इस वीडियो के द्वारा आपको दी जा रही है। तो आप लोग हमारे रेगुलर को क्लास करें जो हमारा आठ पी एम में होता है, तो आप हमारे रोज के आठ पी एम को क्लास करें ताकि आपको सारी की सारी नॉलेज मिल सके और आपको एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के नहीं छूटे और आपको उस चैप्टर के बारे में पूरी जानकारी भी मिल जाए। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए होंगे और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे द्वारा दी जाने वाली जानकारी आपको आप तक तुरंत पहुंच जाए। और सभी तरह के नोट्स के लिए आप लोग मेरा जो नंबर है आप उस पर मैसेज कर सकते हैं। ये लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन लिंक में भी दिया गया है। तो ये हमारे लेक्चर का पार्ट टू है। पार्ट वन जो है हम लोग पिछले क्लास में देखे थे, अगर आप लोग अभी तक नहीं देखे हैं तो आप लोग आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो फिलहाल हम लोग इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं जो हम लोग क्लास का रूल है कि आपको मैं बताऊंगा कि हम लोग इस वीडियो में क्या सब जानेंगे, मतलब आज की क्लास में हम लोग क्या सब पढ़ाई करेंगे। तो आज की क्लास में जो हम लोग पढ़ाई करेंगे वो पहला है धातुओं प्राकृतिक में किन किन रूपों अवस्थाओं में पाई जाती है। धातु जो है वह प्राकृतिक में किन किन अवस्थाओं में पाई जाती है, इसके बारे में जानेंगे। दूसरा क्वेश्चन हमारा आज का है खनिज क्या है। थर्ड क्वेश्चन हमारा है अयस्क क्या है। फोर्थ क्वेश्चन हमारा है खनिज और अयस्क में अंतर, जो आपका एग्जाम के लिए बहुत ही वीवीआई ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो बार बार एग्जाम में से क्वेश्चन पूछता है, खनिज और अयस्क में अंतर लिखे। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इसकी भी जानकारी हम लोग आज के इस वीडियो में जानेंगे। उसके बाद हम लोग आठवां क्वेश्चन हमारा है अयस्क कितने प्रकार के होते हैं और प्रत्येक का उदाहरण सहित संक्षिप्त विवरण दे। तो ये सभी जो हम लोग टोटल पांच क्वेश्चन को आज की क्लास में देखेंगे। तो चलिए हम लोग अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं। Let's come. तो पहला क्वेश्चन जो आप लोगों को मैंने बताया वो क्वेश्चन है धातुओं प्राकृतिक में किन किन अवस्थाओं में पाई जाती है। ये आपके सिलेबस का एक इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो दो नंबर में पूछता है और जो आपके जानने के लिए भी जरूरी है। तो हम लोग आप लोग हमारे क्लास को अंत तक बने रहे, हमारे साथ अंत तक बने रहे, आपको बहुत सारी जानकारी मिलेगी और आप लोग बहुत सारी चीजें को जान सकेंगे। तो धातु प्राकृतिक में किन किन रूपों या अवस्थाओं में पाई जाती है।
धातु जो है प्राकृतिक में वो दो अवस्था में पाई जाती है। पहला हमारा होता है मुक्त अवस्था और दूसरा होता है हमारा संयुक्त अवस्था। मतलब कि पहला हमारा जो पाया जाता है वह फ्री स्टेट में पाया जाता है और दूसरा हमारा एक साथ जो कि जिसको हम लोग कंबाइंड स्टेट बोलते हैं। तो अगर कोई आपसे पूछा कि धातु प्राकृतिक में किन अवस्था में पाई जाती है, तो धातुएं जो है प्राकृतिक में दो अवस्था में पाई जाती है। पहला हमारा है मुक्त अवस्था जिसको हम लोग फ्री स्टेट बोलते हैं और दूसरा हमारा है संयुक्त अवस्था जिसको हम लोग कंबाइंड स्टेट बोलते हैं। तो पहले हम लोग समझते हैं मुक्त अवस्था किसको, मतलब फ्री स्टेट हम लोग किसको कहते हैं। तो मुक्त अवस्था जब धातुएं किसी अन्य तत्वों से संयोग किए बिना अपने मूल रूप में ही पाए जाते हैं, मतलब जब धातुएं जो है किसी अन्य जो दूसरे तत्व है उससे बिना संयोग किए हुए अपने मूल तत्व या अपने मूल रूप में पाए जाते हैं, तो इस अवस्था को हम लोग क्या बोलते हैं, मुक्त अवस्था। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा फ्री स्टेट किसे कहते हैं, तो आप लोग लिख सकते हैं जब धातुएं किसी अन्य तत्वों से संयोग किए बिना अपने मूल रूप में पाए जाते हैं उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मुक्त अवस्था कहते हैं। बहुत कम ही क्रियाशील धातुएं जो इस मुक्त अवस्था में पाई जाती है, मतलब अधिक अधिक से अधिक जो धातुएं होती है वो दूसरे से क्रियाशील करने में क्रियाशील करने में इच्छारित रहते हैं, मतलब कि उस जो है क्रियाशील करने के लिए जो रिएक्शन करता है उसके लिए तैयार रहते हैं, लेकिन जो है बहुत कम मैक्सिमम रियल केस जो है वो हमारे मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं। तो बहुत कम क्रियाशील धातुएं इस अवस्था में पाई जाती है, जैसे सोना, चांदी, तांबा, ये सब किसी चीज से अभिक्रिया नहीं करता है और प्राकृतिक में मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं। तो हम लोग अब समझते हैं संयुक्त अवस्था जिसको हम लोग कंबाइंड स्टेट होता है उसको हम लोग किसको बोलते हैं, कंबाइंड स्टेट संयुक्त अवस्था। तो जब धातुएं किसी अन्य तत्वों से संयोग कर यौगिक की अवस्था में पाए जाते हैं, मतलब वो तत्व जो है किसी अन्य अपने यौगिक की अवस्था में पाए जाते हैं, जो वो अन्य तत्वों से संयोग करते हैं, उसके साथ रिएक्शन करते हैं और रिएक्शन करके एक नया पदार्थ बनाते हैं, तो इस अवस्था को हम लोग क्या बोलते हैं, संयुक्त अवस्था, जिसको हम लोग कहते हैं कंबाइंड स्टेट। तो अधिकांश धातुएं इसी अवस्था में पाई जाती है, तो अधिकांश धातुएं जो है वो आपकी इसी अवस्था में पाई जाती है। जैसे मैं धातु में आपका क्या सब होता है, धातु में आपका होता है सोना, चांदी, पारा, सोडियम, मैग्नीशियम, लोहा, तांबा, ये सब जो है आपको धातु पाए जाते हैं। तो ऐसी कंबाइंड स्टेट के कारण जब हम लोहा को, अगर आप लोहा को कुछ दिन बाहर बाहर छोड़ दीजिएगा तो उसमें एक परत बन जाता है। तो इसी को हम लोग कंबाइंड, वो अपने यौगिक के साथ एक परत बना लेता है जो, जो आपको देखने में लोहे का तरह लगता है लेकिन उसमें एक जंग लग जाता है। तो ये हमारा होता है संयुक्त अवस्था, क्योंकि ये जो है ये सब जो लोहा हुआ, तांबा हुआ, ये सब हमारे संयुक्त अवस्था में पाए जाते हैं और ये रिएक्शन करते हैं। लेकिन सोना चांदी को आप कितने वर्षों तक अगर बाहर में रख दीजिएगा तो उसमें जंग नहीं लगेगा, उसमें कोई भी बाहरी परत नहीं पड़ेगी। तो सोना चांदी ये सब हमारा हो गया मुक्त अवस्था में और संयुक्त अवस्था में, मतलब ये अपने यौगिक के साथ एक रिएक्शन कर लेते हैं, जैसे लोहे में जंग लगना, ये सब हमारा होता है संयुक्त अवस्था, मतलब कंबाइंड स्टेट के कारण। तो इसका एग्जाम्पल में आप लोग लिख सकते हैं लोहा, तांबा, लोहा में कैल्शियम, सोडियम इत्यादि।
अब जो हमारा दूसरा क्वेश्चन आज का जो टॉपिक है वो आपका है खनिज मिनरल्स किसे कहते हैं। आप लोगों को अब समझ में आ गया होगा मुक्त अवस्था और संयुक्त अवस्था क्या होता है। अगर आपको समझ में आ गया तो आप कमेंट में यस लिख दीजिए, अगर नहीं आया तो आप लोग नो लिख दीजिए, तो मैं इसको नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर दूंगा। अगर आपको यस समझ में आ गया तो सभी स्टूडेंट यस यस कमेंट कर दें, अन्यथा आप लोगों को मैं अच्छे से समझा दूंगा। अगर आप लोग हमें मैसेज करेंगे तो मैं आपको उसका एक ऑडियो क्लिप बना के भेज दूंगा। तो हम लोग अब सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं, खनिज मिनरल्स क्या होता है। तो क्या है क्वेश्चन हमारा पांच नंबर, खनिज मिनरल्स क्या है। तो धातु या अधातु, मतलब कि आप लोग समझे धातु खनिज किसको बोलते हैं, धातु या अधातु दोनों जो है यौगिक से युक्त होते हैं और ये प्राकृतिक में पृथ्वी के गर्भ में पाए जाते हैं। तो जो पदार्थ पृथ्वी के गर्भ में पाए जाते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, खनिज। मतलब पृथ्वी के गर्भ से या खानों से प्राप्त होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं खनिज। तो धातु या अधातु के यौगिक से युक्त वे प्राकृतिक पदार्थ जो पृथ्वी के गर्भ मतलब खानों में से प्राप्त होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, खनिज कहते हैं। जैसे हमारा हो गया हेमेटाइट, मेलेकाइट, मोनाजाइट इत्यादि, ये सब हमारा क्या होता है, खनिज। तो आप लोग फिर से समझ ले खनिज मिनरल्स क्या है। तो धातु या अधातु के यौगिक से युक्त वे प्राकृतिक पदार्थ जो पृथ्वी के गर्भ में मतलब पृथ्वी के अंदर पाए जाते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, खनिज। तो ये क्वेश्चन आप लोगों से दो नंबर में पूछता है, खनिज हमारा क्या होता है, जिसको हम लोग को क्या बोलते हैं, मिनरल्स क्या होता है। ये आपसे दो नंबर में पूछेगा तो आप लोग इसकी तैयारी अच्छे से कर लेंगे। तो हम लोग अब छठा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, अयस्क क्या होता है। छठा क्वेश्चन क्या देखते हैं, अयस्क जिसको हम लोग ओर्स बोलते हैं वो क्या होता है। आप लोगों को अगर समझ में नहीं आता तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं, आपको किसी भी तरह की कोई रोक नहीं है। या आपको अगर बोरिंग टाइप में लगता है तो आप वो भी मैसेज कर सकते हैं। मैं आपको इसी तरह से पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और आप इसकी जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो आप लोग इसको अच्छे आंसर से लिख सके, क्योंकि मैं आपको एक अच्छे तरीका से समझाता हूँ। ये बेहतरीन तरीका नहीं हो सकता। अगर आपको अगर आपको कोई और तरीका से बेहतरीन समझना है तो आप हमें बता सकते हैं, मैं आपको उस तरीका से ही बताऊंगा। तो फिलहाल अगर आप लोग कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो वह मेरे whatsapp Number पर आप लोग सजेशन दे सकते हैं। तो हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, अयस्क ओर्स क्या होता है। क्या क्वेश्चन हमारा अयस्क ओर्स, यहाँ भी आपका अंग्रेजी गलती है, आप लोग इसको काट के यहाँ लिख देंगे ओर्स। क्या लिखेंगे, ओ टाइपिंग करते समय दोस्तों इसमें मिस्टेक हो जाता है क्योंकि वह थोड़ा सा कॉपी पेस्ट होता है तो इसलिए इसमें मिस्टेक हो जाता है। तो आप लोग यहाँ लिख देंगे ओर्स अयस्क क्या है। तो हम लोग अयस्क किसको बोलेंगे, मतलब ओर्स किसको बोलते हैं। तो अयस्क, इसका आंसर होगा वे खनिज जिनसे शुद्ध धातु आसानी से और कम खर्च में प्राप्त होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अयस्क।
आप लोग फिर से समझ ले, वे खनिज जिनसे शुद्ध धातु आसानी से और कम खर्च में प्राप्त हो जाए उसको हम लोग क्या बोलते हैं? अयस्क कहते हैं। जैसे में हो गया हमारा हेमेटाइट लोहा का, लोहा हमको किससे प्राप्त होता है? लोहा हमें हेमेटाइट से प्राप्त होता है। तो हेमेटाइट हमारा क्या हो गया यहाँ? अयस्क हो गया। लोहा हमारा खनिज हो गया, लेकिन ये हमें हेमेटाइट से आसानी से और कम खर्च में प्राप्त हो जाता है। तो लोहा का क्या है? हेमेटाइट। मेलेकाइट का क्या है? तांबा किसका है? तांबा क्या है? मेलेकाइट। आप लोग इसको याद रख लेंगे। कैलेमाइन जिंक का, बॉक्साइट एल्युमिनियम धातु का अयस्क है। तो इस प्रकार से बॉक्साइट किसका धातु, बॉक्साइट जो हमारा एल्युमिनियम धातु का अयस्क है। तो इस प्रकार से ये सभी जो है हमारा एक प्रकार का अयस्क है और ये एक आसानी खर्च में प्राप्त हो जाता है। तो आप अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि तब तो ये भी धातु, ये भी खनिज हुए, वे भी खनिज हुआ, तो अब दोनों के बीच में अंतर क्या होता है? मतलब कि अयस्क और खनिज में अंतर क्या होता है? ये क्वेश्चन आपसे बार बार एग्जाम में पूछता है, अयस्क और खनिज में अंतर लिखिए या दोनों के बीच के अंतर को लिखिए। तो क्वेश्चन हमारा है अयस्क और खनिज में अंतर लिखिए। आप लोग इसको अच्छे से याद कर लेंगे ताकि आप लोग एग्जाम में अच्छे से इसका आंसर दे सके, क्योंकि ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आप लोगों को दो नंबर में पूछता है, खनिज और अयस्क में अंतर लिखिए। आप अपने क्वेश्चन बैंक को उल्टा कर देख सकते हैं, वहां भी आपको ये क्वेश्चन मिलेगा, खनिज और अयस्क में अंतर बताएं। तो आप इसके अंतर को किस प्रकार से लिखेंगे? तो खनिज हम लोग किसको बोलते हैं? तो धातु या अधातु, यहाँ पर लिखेंगे धातु या धा, सॉरी दोस्तों, धातु या धातु के यौगिक। ध्यान से समझेंगे, धातु या धातु के यौगिक से युक्त वे प्राकृतिक पदार्थ जो पृथ्वी के गर्भ से प्राप्त होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? खनिज कहते हैं। अयस्क किसको बोलेंगे? वे खनिज जिनसे शुद्ध धातु आसानी से और कम खर्च में प्राप्त हो जाए उसको हम लोग क्या बोलते हैं? अयस्क कहते हैं। तो ध्यान से आप लोग समझेंगे खनिज और अयस्क में अंतर। मैंने दो भाग में डिवाइड कर दिया है, आप लोग भी एग्जाम में इसी टाइप से आंसर देंगे। तो आप उसको पहले दो भाग में डिवाइड करेंगे, एक साइड आप लोग खनिज रखेंगे, दूसरे साइड अयस्क रखेंगे। तो उसके बाद एक साइड लिखेंगे खनिज। तो धातु या धातु के यौगिक से युक्त वे प्राकृतिक पदार्थ जो पृथ्वी के गर्भ से प्राप्त होते हैं उसको हम लोग खनिज बोलते हैं। अयस्क किसको बोलेंगे? तो वे खनिज जो जो है शुद्ध धातु आसानी से और कम खर्च में प्राप्त हो सके उसको हम लोग क्या बोलते हैं? अयस्क। खनिज जो होता है ये धात्विक और अधात्विक दोनों होते हैं। मतलब खनिज जो होता है ये हमारा धात्विक और अधात्विक दोनों होते हैं, लेकिन अयस्क जो है वह धात्विक होते हैं। क्या होते हैं? अयस्क सिर्फ हमारा धात्विक होता है, लेकिन खनिज हमारा धात्विक और अधात्विक होता है। तो ये क्वेश्चन जो आपका थर्ड पॉइंट है ये आपका बार बार ऑब्जेक्टिव भी बन सकता है। सभी खनिज अयस्क नहीं होते, लेकिन सभी अयस्क जो है वो खनिज होते हैं। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछता है कि क्या सभी खनिज अयस्क होते हैं, तो आप लोग लिखेंगे नहीं, सभी अयस्क खनिज नहीं होते हैं, लेकिन सभी अयस्क, सॉरी दोस्तों, सभी खनिज जो है अयस्क नहीं होते हैं, लेकिन सभी अयस्क जो है वो खनिज होते हैं। तो आप लोग ध्यान देंगे, अगर आपसे एग्जाम में पूछता है क्या सभी खनिज अयस्क होते हैं, तो आप लोग लिखेंगे नहीं, सभी अयस्क जो है खनिज होते हैं, लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं होते हैं। तो ये हमारे खनिज और अयस्क के बीच के अंतर था। अगर आप लोग इसको अच्छे से याद करना चाहते हो तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेके इसका एक नोट्स तैयार कर लेंगे। मैं जैसे जैसे आपको पढ़ाते जाता हूँ आप लोग उसका एक एक नोट्स बनाकर तैयार रखेंगे तो आपके लिए ज्यादा बेस्ट होगा आपकी तैयारी के लिए, आपके एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए तैयारी आपकी अच्छी रहेगी, ताकि आप इसका एक नोट्स बनाते जाए। तो हम लोग अपने आज के अब एक और जो मैंने आप लोगों को क्लास के शुरुआत में ही बताया था, जो हमारा आठवां क्वेश्चन था वो है अयस्क कितने प्रकार के होते हैं और प्रत्येक का उदाहरण के साथ वर्णन करें। तो ये आपका ऑब्जेक्टिव के पर्पज से ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। ये जो आपका एट नंबर क्वेश्चन है, इससे आपका बहुत सारा ऑब्जेक्टिव बनता है और ऑब्जेक्टिव के दृष्टिकोण से ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप सभी स्टूडेंट इस क्वेश्चन पर अवश्य फोकस करें और सभी स्टूडेंट इस क्वेश्चन को अच्छे से समझे और किसी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमें मैसेज करें, क्योंकि ये क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप सभी के तैयारी के लिए भी। तो आप लोग ध्यान दें, ये क्वेश्चन आपके सिलेबस के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप लोग मेरी बातों को ध्यान से सुनेंगे और ध्यान से इसके एक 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 पॉइंट को, एक एक स्लाइड को, एक एक पॉइंट को अच्छे से नोटिस करेंगे और अच्छे से याद करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन की स्टार्ट करते हैं। तो अयस्क क्या है? तो अयस्क जो है ये जो है टोटल जो है पांच प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के होते हैं। तो अयस्क आप लोग समझ लिए, वे पदार्थ जो हमको आसानी से और कम खर्च में प्राप्त हो जाते हैं उसको क्या बोलते हैं हम लोग? उसको हम लोग बोलते हैं अयस्क। तो अयस्क जो है वो पांच प्रकार के होते हैं। तो हम लोग एक एक करके उसके सभी प्रकार को जानते हैं और क्या इसमें ऑब्जेक्टिव आपके लिए इंपॉर्टेंट है मैं उसको आपको वो भी डिस्कस करते जाता हूँ। तो पहला जो होता है वो होता है हमारा ऑक्साइड अयस्क। किस क्या बोलते हैं? पहला जो हमारा होता है अयस्क उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑक्साइड अयस्क। तो जिस अयस्क में धातु ऑक्सीजन से संयुक्त रहता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑक्साइड अयस्क। ऑक्साइड अयस्क किसको बोलेंगे? जिस अयस्क में धातु ऑक्सीजन से संयुक्त रहता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑक्साइड अयस्क। ऑक्सीजन के साथ संयुक्त रहने पर उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑक्साइड अयस्क। जैसे में हेमेटाइट, जैसे हमारा हुआ हेमेटाइट जिसका फॉर्मूला होता है F E two O three. आपको मैंने बताया ये क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप लोगों के लिए फार्मूला इंपॉर्टेंट है। क्या इंपॉर्टेंट है? ये फार्मूला इंपॉर्टेंट है। हेमेटाइट का सूत्र क्या होता है? तो हेमेटाइट का सूत्र होता है हमारा F A two O three. Zincite Z N O, Cupyrite C U two O, bauxite A L two O three into two H two O, chondrium इत्यादि। ये सब हमारा क्या हो गया? अयस्क, ऑक्साइड अयस्क। तो ऑक्साइड अयस्क इसको बनेंगे जिस अयस्क में धातु ऑक्सीजन से संयुक्त रहता है उसे ऑक्साइड बता अयस्क कहते हैं। Example hematite, zinc pyrite, cupyrite, bauxite. दोस्तों इसमें जो है आप लोगों को सर पढ़ाएंगे या नहीं पढ़ाएंगे ये मैं गारंटी नहीं लेता हूं, लेकिन मैं आपको एक बात बता देता हूं। अगर आपसे क्वेश्चन घुमा के पूछा जाए, जैसे आपसे पूछा जाए कि हमारा ऑक्साइड अयस्क क्या होता है, तो बहुत सारे स्टूडेंट जो इसमें हाथ खड़े कर देंगे और बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे सर तो हमें पढ़ाए ही नहीं, नहीं, नहीं हम जाने। तो इसलिए मैं आपको एक एक पॉइंट, एक एक क्वेश्चन इसलिए डिस्कस करते जा रहा हूं ताकि आपको समझ में आसानी से आ जाए और आपसे एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए नहीं छूटे। तो हमारा है ऑक्साइड अयस्क, ऑक्साइड अयस्क उसको बोलते हैं। तो जिस अयस्क में धातु ऑक्सीजन से संयुक्त रहता है उसको हम लोग ऑक्साइड अयस्क कहते हैं। सेकेंड हमारा है सल्फाइड अयस्क। सेकेंड हमारा क्या है? सल्फाइड अयस्क। तो जिस अयस्क में धातु सल्फर से, सल्फाइड का मतलब सल्फर से, ऑक्साइड का मतलब ऑक्सीजन से, तो जिस अयस्क में धातु सल्फर से संयुक्त रहते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? सल्फाइड अयस्क। जैसे में हमारा हो गया iron pyrite F E S two, copper glass C U two S, zinc plate Z N S, copper pyrite C U F E S two इत्यादि। ये सब हमारा क्या हो गया? सल्फाइड अयस्क। आप लोग याद रखेंगे आयरन पायराइट का फॉर्मूला हमारा एफ ई एस टू होता है, कॉपर ग्लास का फॉर्मूला सी यू टू एस होता है। ये बार बार पूछता है जिंक प्लेट क्या होता है, जिंक प्लेट का फॉर्मूला जेड एन एस, और ये भी आपका इंपॉर्टेंट बार बार पूछता है copper plate C U F E S two होता है। अब थर्ड हमारा है कार्बोनेट अयस्क। थर्ड हमारा क्या है? कार्बोनेट अयस्क जिसको बोलते हैं। तो जिस अयस्क में धातु कार्बोनेट मूलक, कार्बोनेट मूलक हमारा क्या है? सी ओ थ्री। आपसे ऑब्जेक्ट में पूछा, पूछा कार्बोनेट मूलक का अपना फॉर्मूला क्या होता है, तो सी ओ थ्री से संयुक्त होता है, उसको हम लोग कार्बोनेट अयस्क कहते हैं। जैसे हमारा हो गया चूना पत्थर, ये आपका इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है। चूना पत्थर का रासायनिक सूत्र लिखिए तो क्या होता है? सी ए सी ओ थ्री। चूना पत्थर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सी ए सी ओ थ्री। इसमें कौन सा मूलक होता है? इसमें कार्बोनेट मूलक सी ओ थ्री होता है। उसका सेकेंड है सिंड्राराइट, जिसको फॉर्मूला आता है एफ ई सी ओ थ्री। उसके बाद आता हमारा होता है केलेमाइन, जिसका फॉर्मूला आता है जेड एन सी ओ थ्री इत्यादि। इसी तरह से हमारा ये सब क्या हो गया? कार्बोनेट अयस्क। अब चौथा हमारा है हेलेलाइट अयस्क। क्या है चौथा हमारा? हेलेलाइट अयस्क। तो वे अयस्क जिसमें धातु जो है हेलोजन तत्व, हेलोजन तत्वों से संयुक्त रहते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? हेलेलाइट अयस्क, जैसे C L, B R, A G C L, A T C. उसके बाद हमारा पांचवा है फॉस्फेटी अयस्क। तो जिस अयस्क में धातु फॉस्फेट धातु से संयुक्त रहते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? फॉस्फेटी अयस्क, जिसका formula C A three P O four two Na3PO4 मतलब Na3PO का मतलब क्या हमारा हो गया सोडियम फॉस्फेट, इसका क्या हो गया, ये हो गया हमारा सोडियम फॉस्फेट, ये हमारा हो गया फास्फोरेट, क्या होता है फास्फोराइट। तो हेलेटाइट अयस्क में क्या हो गया, हमारा हेलोजन तत्वों से संयुक्त रहा है, फॉस्फेट अयस्क में फास्फोरस से संयुक्त रहा है, कार्बोनेट अयस्क में कार्बोनेट मूलक CO3 से कनेक्ट रहा है, सल्फराइड अयस्क सल्फर से संयुक्त रहा है, ऑक्सी ऑक्साइड अयस्क ऑक्सीजन से संयुक्त रहा है। तो ये सब हमारा हो गया अयस्क के प्रकार। अयस्क हमारे पांच प्रकार के होते हैं, पहला हमारा ऑक्साइड अयस्क, दूसरा हमारा सल्फाइड अयस्क, तीसरा हमारा कार्बोनेट अयस्क, चौथा हमारा हेलेराइड अयस्क और पांचवा हमारा फॉस्फेटी अयस्क। तो हम लोग आज के क्लास को यहीं रखते हैं, जैसे मैंने आप लोगों को बताया। हम लोग जो है अब नेक्स्ट क्लास में, मतलब जो है कल बुधवार की क्लास में जो डिस्कस करेंगे वो हम लोग डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन जो हमारा होगा वो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, धातु क्रम क्या है और इसके विभिन्न चरणों को लिखिए। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पांच नंबर में पूछता है, धातु क्रम क्या है और धातु क्रम के विभिन्न चरणों को लिखिए। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पांच नंबर में पूछता है, तो ये क्लास भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सेकंड जो हम लोग लिखेंगे देखेंगे वो जारण और निस्थापन में अंतर क्या लिखे। ये क्वेश्चन आप लोगों से दो नंबर में पूछता है कि जारण, भर्जन और निस्थापन में अंतर लिखे। ये क्वेश्चन आप लोगों से दो नंबर में पूछता है। और थर्ड क्वेश्चन जो हम लोग कल देखेंगे वो है अयस्कों का सांद्रण क्यों किया जाता है और इसकी विधि को लिखे। तो ये क्वेश्चन हम लोग कल की क्लास में देखेंगे। तो ये सब क्वेश्चन की आप लोग पढ़ाई कर लेंगे तो ज्यादा बेनिफिट होगा। आप लोग एक बार इसका किताब में उल्टा कर रिवाइज कर लेंगे ताकि जो मैं कल पढ़ाऊँ तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। इसलिए मैं आप लोगों को सामने में लिख देता हूँ कि नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर अभी तक आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो मिलते हैं कल फिर से शाम में आठ बजे की क्लास में, तब तक के लिए बाय।